2014 से लेके 18 तक अगर आज के नतीजे छोड़ दूं तो 23 सीटों पे लोकसभा के उपचुनाव हुए हैं और भाजपा उनमें से केवल चार जीती है। आज भी भाजपा ने सिर्फ एक सीट शायद वो जीत जाए। ये दिखाता है कि भाजपा जो जनता को उपयोग करती है वोटों के लिए और फिर फेंक देती है, आज जनता उनको एक कड़ा संदेश भेज रही है। भाजपा ने तेल कीमत पे एक पैसे की राहत दी, तभी शायद जनता आज उन्हें एक सीट भी नहीं दे रही। तो जैसी बोया वैसे ही काटेंगे। पूरे भारतवर्ष में आज विपक्षी एकता और भाजपा सरकार की विफल नीतियों का जीता जागता सबूत है कि देश सिर्फ भाइयों बहनों करके नहीं चलता, देश भाषण से नहीं चलता, देश नियत और नीति से चलता है, देश काम करने से चलता है, दुष्प्रचार से नहीं चलता। आज पूरे हिंदुस्तान ने सांप्रदायिकता की राजनीति, नफरत की राजनीति, जुमले की राजनीति और कैमरे की राजनीति को नकारा है और दरकिनारे किया है। जनता ने एक संदेश भेजा है कि अगर किसान को उसका दाम नहीं मिलेगा, युवा को रोजगार के बजाय पकौड़ा देने की बात होगी, तेल के नाम पे अगर 10 लाख करोड़ की लूट होगी, एक महिला के साथ अत्याचार होगा, आम व्यापारी का कारखाना छीना जाएगा, एक गृहिणी से अगर उसकी पूंजी छीनी जाएगी, तो जनता जो इस लोकतंत्र की असली मालिक है वो इस चौकीदार को बदल देगी और बदलने का इरादा बना चुकी है। दिक्कत तो यह है कि अहंकार में भाजपा समझ बैठी है कि देश उनकी जागीर है। किसी शायर ने बहुत खूब लिखा है, जो आज साहिब मसनद हैं वो कल नहीं होंगे, किराएदार हैं मकान मालिक थोड़ी हैं, हम सभी का खून मिला है यहाँ की मिट्टी में, किसी के बाप का हिंदुस्तान थोड़ी है। जनता जान गई है कि हर चमकने वाली चीज सोना नहीं होती। जुमलों की फसल काटनी शुरू कर दी है। लोकतंत्र ने MODI तंत्र को जवाब देना शुरू कर दिया है। नोट तंत्र ने MODI जी के वोट तंत्र को जवाब देना शुरू कर दिया है। जनबल ने MODI जी के धन बल को हराना शुरू कर दिया है। आपको याद होगा, कहा जाता है किसी को इतना भी ना डराओ कि किसी उसके अंदर से डर ही निकल जाए। MODI जी जो विपक्ष मुक्त भारत का सपना देखते थे, आज लगता है शिकारी का ही शिकार कर दिया।
MODI जी जो लोकतंत्र का गला घोटना चाहते थे और देश को एक हिंदू मुसलमान का विवाद के पटल पे 2019 का चुनाव लड़ना चाहते थे, वो इस देश के हर नागरिक ने उसको ठुकराया है। साफ है कि जितना मर्जी आप टीवी पे दुष्प्रचार कर लीजिए, जितना आप मछली इश्तेहारबाजी कर लीजिए, जब तक जमीन पे परिवर्तन नहीं आएगा ये जनता आपको स्वीकार नहीं करेगी। और मुझे लगता है अजय सिंह बिष्ट जो अपने आप को योगी कहते हैं, उनको और MODI जी को उत्तर प्रदेश की जनता ने बहुत कड़ा संदेश भेजा है। मुझे लगता है ट्रैक रिकॉर्ड बनाया हुआ होगा कि एक मुख्यमंत्री ने अपनी सीट, फिर कैराना, फिर नूरपुर, फिर फूलपुर इतनी जल्द खोई हो। सत्य तो ये है कि भाजपा आज एक बार फिर से, जैसे 2003 में इंडिया शाइनिंग का नारा चला था, इंडिया शाइनिंग पार्ट टू की तरफ बढ़ रही है। और पूरे पिछले साढ़े चार वर्ष में सिर्फ नफरत के बीज बोए, CONGRESS को गालियां निकाली। इतनी सरफरोशी से अगर देश जनता की सेवा की होती तो वाकई में अच्छे दिन आ जाते। पर जैसा कि मैंने पहले कहा था कि अब अच्छे दिन आने वाले हैं, क्योंकि माननीय MODI जी अब जाने वाले हैं। विपक्षी एकता और भाजपा की विफल नीतियों का जीतता जागता सबूत है आज के परिणाम इस उपचुनाव के। और मैं हर मतदाता को, हर वोटर को, हर नागरिक को एक अपील भी करता हूं, और जो वो हमेशा जानते हैं कि वोट आपकी बहुत कीमती है। तथ्यों पे वोट डालिए, झूठ पे मत वोट डालिए। रोजगार को वोट दीजिए, पकौड़ा को भगाइए। पाखंडी राष्ट्रवाद की जो खोल में ये छुपे बैठे हैं, इनको बेनकाब कीजिए। ये भारतवर्ष है जो किसी की जागीर नहीं, ना श्री अमित शाह की और ना श्री नरेंद्र MODI की। आज उपचुनाव, जो उपचुनाव ने नतीजे दिए हैं, 2019 तक का सफ़र केवल एक साल का रह गया है। हम सभी को ये लड़के सरफरोशी और शिद्दत से कंधे से कंधा मिला के इस तानाशाही सरकार को गिराना है। कई कई राज्यों में, जैसे मैंने नूरपुर आपको बताया, आदित्य अजय सिंह बिष्ट की सरकार आई, जो कैराना सीट डेढ़ लाख सीटों से भी भाजपा जीती थी, आज लाख सीट से पीछे है। बिहार में जनता ने इस ठगबंधन की बदनीयत पे मोहर लगा दी है। जो सीट जोकीहाट की थी, जो पहले जेडीयू ने गठबंधन में जीती थी, वो आज ठगबंधन के चलते हार गए हैं। पंजाब शाहकोट में एक साल पहले यही सीट भाजपा उनके साथी अकाली दल ने जीती थी, पर एक साल में अमरिंदर सिंह जी की सरकार के चलते वो भी सीट हमने उनसे वापस ले ली है। कांग्रेस ने अपने बलबूते पे राजस्थान, पंजाब, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश में उपचुनाव जीते। कहा जा, जैसे कहते हैं, ये उपचुनाव तो सिर्फ एक झांकी है, अभी मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ अभी बाकी है। मैं आप सभी का धन्यवाद देता रहूंगा और ख़ास करके कांग्रेस के कार्यकर्ताओं का, जो पिछले चार साल से संघर्ष कर रहे हैं, जो इस तानाशाही सरकार के खिलाफ डट के खड़े हैं, जो आवाज़ उठाते हैं। आज उन सबकी जीत है और जनता जनार्दन की जीत है। जिन्हें MODI जी समझते हैं वो बिकाऊ हैं। MODI जी, लोकतंत्र बिकाऊ नहीं है। जनता एक बटन दबाती है, आम आदमी ज़मीन से उठ के मंच पे बैठ के नेता बन जाता है। जनता से धोखा करोगे वो फिर बटन दबाएगी और स्टेज से उतार के वापस नीचे ले आएगी, और वही 2019 में भाजपा के साथ होने वाला है। तो 2014 में नारा था हर हर MODI घर घर MODI, 2019 में होगा बाय बाय MODI. जय हिंद।